मसल स्पिंडल हमने इसमें बहुत सरे पार्ट पढ़े थे इसके कारण्ट से मसल्स जो है अपनी टोन मेंटेंड कर पाती है तो वन पार्ट ऑफ मेंटेनिंग करने के लिए हमारे पास और गना सेल इस लोग एस मसल स्पिंडल अब muscle spindle जैसे हम लोग reflex करते हैं class के अंदर tendon के ओपर hit करते हैं tendon extend होता है तो stress feel होता है muscle को that is known as stress reflex बन करके आईए sir कहां चल रहे हैं अब ऐसे से sir कहां से आ रहे हैं तो इतना जल्दी आने का कैसे विचार किया और नय कुछ आपके पास कॉफी, पैंसल, कुछ नहीं अटेनेंस के लिए आयो नहीं क्या ज़रुए तो कुछ ज़रुद नहीं है बन रहने को तो क्यो पेपर पर बात कर रहे हैं लाओ मुझे लिए तो अटेनेंस के लिए का हूँ आएगा दे निजे बते अटेन्ड किया पहले क्लास एक भी अटेन्ड नहीं किया पॉस्चर से एकिलिब्रियम पॉस्चर इस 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 थिंग थार्ड या फोर्थ क्लास है इसमें लंबे टाइम अप्सेंट रहते हैं तो बीच में तो और भी बहुत सारी गटमाए हुई है अपसे अच्छा थेंक्यू लिस्ट रही होनस्ट रिफ्लैंच तो इस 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 इंट्रफुजल फईर एक्ट्रफुजल आपको अगर थोड़ा को जिनोंने अटेंड किया में पूरा तो नहीं पढ़ा सकता हैं वापक तो इस इस इन अटेंटर पूरा नारी इंटमा तो इसो इस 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 में तो इस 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 इए पूरा तो इस इस इतो आपक और मेकानिजम्रागाणाव पर ल्मोह ऑगे कप्राइब्स जोंसे सारी चीज़ीद आती हैं एक बास्टिलयर रिफ्लेक्स खारपते जो खी एक्श्य पाइनल यव़वर कंट्रोल होते हैं और चो मोटर नेरं धेट इस्नों अलफा मोटर नेरॉर उसके ऊपर कई सारीओंसे होते हैं इस अपर कैनाल रिन प्रॉप्योस्टर्स हैं इन सब से उसको signals मिलते हैं and then accordingly it will maintain the posture तो हमारा जो reflex part है that is divided into two parts one is static another is statokinetic दो category के अंदर हमने reflexes को divide किया हुआ है one is static another is statokinetic तो last time हमने static वाला part जो है वो पूरा complete कर लिया था एक छोटा सा part बागी था that is statokinetic part static और statokinetic में difference क्या था word के अंदर meaning है इसका खुदी already it is explaining बैठे वे खडे वे जब आप move नहीं कर रहे है acceleration नहीं है body के अंदर उस time पे जो posture के अंदर reflexes लगेंगे वो static reflexes है जो body को बताएंगे और brain को बताएंगे या muscle spindle को बताएंगे कि आपको कहां से contract होना है कहां से relax होना है तो वहाँ पे जो reflexes work करेंगे जो कि gravitational pull के उपर काम करते हैं इस आर static reflexes और जब acceleration होता है रहे इस can be linear और इस can be angular और any kind of moment तो उसको जो sense करते है reflexes वो होते है stratokinetic reflex और phasic reflex तो दो पार्ट है वन इस muscle की tone maintain करना second part है reflexes जो कि इस tone को correct करते है according to requirement reflex भी जाके tone के उपर ही connect होगा because there you need some contraction muscles ही है हमारे पास जो कि maintain करेंगे posture को तो ये reflexes भी वहीं जाके connect हो रहे है क्योंकि ये बता रहे है muscle को कौन सी muscle को कब किस तरह से किस position में contraction होना है और relaxation होना है reflection है या extension है क्या चीज है वो reflexes बताते है तो reflexes दो condition के हैं static and sthetokinetic now फिर हमने देखा था static reflexes के बारे में तो static reflexes हमारे थे local, segmental and general local जो same muscle के उपर काम करते हैं last time भी बात करी थी इस बारे में कि जहां से origin हो रहे हैं वहीं पर ये act करते हैं जिस muscle ये टेंडेंस है origin हो रहे हैं segmental मतलब एक हिस्सा एक पार्ट उस segment के अंदर वह act करेंगे and general are which are activating the whole body body के अंदर पूरी muscle कहीं पे भी body के अंदर वह activate कर सकते हैं तो these are three categories local, segmental and general अच्की ज़र असे statokinetic की बात करें तो यहां पर तीन category हैं फिर से vestibular placing reaction visual placing reaction and hoping reaction तो जो signals जो vestibular apparatus से आ रहे हैं वह जब जाके combine हो रहे हैं spinal cord के उपर तो वह बन रहा है vestibular placing reaction कि आपकी body का जो placement है body का जो stretcher correction है that will depend through the vestibular apparatus से जो signal आएंगे उसके इसाब से secondly visual placing वादा visual signals आ रहे हैं visually जो हमें पता चल रहा है किस तरह के जगे हम है गिरने वाले है या जो भी दिख रहा है मैं उसके उपर जो reaction generate होगी उसके उपर जो reflect generate होगा contraction, relaxation, extension flexion जो भी होगा that is the part of visual flashing reaction when we are moving all these things are when we are moving same जो यह reactions है यहाँ पर भी आती है यह general में आजेंगे general static reaction reflexes में then hopping reaction में जो जो हमारा पैर का तला पढ़ता है कहीं पर भी तो उसके उपर जो हमें पता चलता है जो पॉस्चर जो body के जो joints की position change होती है मतलब की proprioception and the sensation which is coming from the bottom of the foot so these are hopping reaction के अंदर आ जाती है so statokinatic की 3 variety इसकी 3 variety फिर यह सब category के अंदर divide होते हैं आगे की इनके अंदर कौन-कौन से reflexes basically आ रहे हैं तो हमने देखा था की head to neck और वो सब चीज़े body on neck cat वाला example देखाना है writing reflex writing reflex उसमें पहले वो अपनी girdan सीधी करते फिर girdan के साब से body सीधी करते body के साब से legs को सीधा करते हैं और फिर landing होती है उसकी अब जब हम local की बात करते हैं तो reflex control anti-gravity muscle tone वो इसमें आ जाएंगे positive supporting और negative supporting so reflex जो anti-gravity muscles को कर रहे हैं उसको दो और reflex फिर support कर देखाएं अज़ support positive support और negative support positive support will increase that tone and negative support will relax की वो बताएगा की हाँ अभी हो गया पोस्टर ठीक इसको बंद कर वा जए mechanism को so this is the meaning of positive and negative supporting reaction so contraction of flexure and extensor of the limb and disappearance of positive supporting reflex अगर ये negative supporting reflex अगर ये negative supporting reflex अगर ये negative supporting reflex अगर हो रहे हैं तो it is blocking the positive supporting reflex जो की basically body के correction को कर रहे है positive supporting contact of skin of foot in the ground touch pressure receptors spinal cord के अंदर होगा assemble and contraction of flexion and extension segmental जो हमने crossed crossed वाला एक बहुत बढ़िया example pain के अंदर मिलता है हमें जब कोई करम चीज को आप touch करोगे या फिर आप कोई पे disbalance हो रहे हो तो आपका this side में आपका body है उस side में आपका flexion होता है और दूसरी side में extension कराती है और इसको दूर लेके आने के लिए flexion कराती है गरम चीज को ऐसा हाप लगाया है या कोई ऐसे चीज है जिससे आपको दूर होना है तो उस kind में cross extension response contraction of flexion of ipsilateral limb and contraction of extensor of contralateral limb this is segmental reflex this is the pathway for the segmental reflex now general static reflex जिसमें पुरी body involved होती है पुरी body की muscles involved होती है so this is known as attitudinal reflex long loop reflex and writing reflex so writing reflex is one thing you will judge and then you will correct the other thing according to that position अगर आपको neck की position है तो आप neck के हिसाब से पुरी body की position को check कर रहे हो उसको सही कर रहे हो writing reflex उसको सही position में ला रहे हो इसी तरह से अगर आपका दूसर reflex है long loop stretch reflex long loop में क्या है what is long loop stretch reflex anybody remember जो इसका नाप है वो ही suggest कर रहा है what is long loop reflex पिशली बार पिशली बार बात हुई थी long loop है मतलब बड़ा loop बनेगा एक है आपका point जहां पर assembly हो रही है that is spinal cord और signal पहीं से आना चाहिए जो कि बहुत दूर हो उस से उस area से दूर हो वहाँ से आपके sensory signal आने चाहिए visual receptors so visual जो हमें signals आ रहे हैं वो long loop reflex बनाते हैं then attitudinal reflex is जो कि हमारे tonic labyrinthile reflex जो कि semi circular canal से आ रहे हैं and tonic react reflex neck की position के साब से head की अब जो यह labyrinthile है मतलब कि neck जो head की position है तो कि head move होगा तो vestibular apparatus move होगा और vestibular apparatus move होगा तो वो signal बेज़ेगा तो वो इसमें आ जाएगा tonic labyrinthile reflex और उसके साब में आएगा neck move होगा है तो neck reflex So, these are the 3 more categories of static reflexes So, as the name suggests labyrinthile which is related to vestibular otolith organs, vestibular, extensor and rigidity tonic neck reflect related to stretch of neck due to, इसके अंदर कुछ sensors है, जो कि medulla में फिर assemble होते हैं and they can cause the flexion of ipsilateral and extension of control lateral limb on turning of the head labyrinth hell में उल्टा होता है यहाँ पे flexion of ipsilateral है, यहाँ पे होगा extension of ipsilateral and flexion of control lateral फिर यह diagram देखा था पिछली बार भी हमने this side head move हो रहा है, तो अगर head वाला reflect है तो silent कर लीजिए आप और पिछे आगे बढ़ जाओ जाओ, जाओ, जाओ कोई नहीं बढ़ा महां बढ़ जाओ रहा है, तो रग जाओ तो तो अगर आपका head से अगर movement से अगर revoke हो रहा है reflex इसलेटरल साइड में extension and opposite side में flexion और neck के movement से अगर हो रहा है neck tonic reflex रहा है इसलेटरल साइड में flexion and opposite side में extension this is the funda of tonic labranthal reflex and tonic neck reflex which is the attitudinal reflex part of attitudinal reflex फिर इसके बाद आएगा long loop reflex जिसमें हमारा long loop के अंदर receptors होते है हमारे stretch जो अगर swaying होता है body तो यहाँ पर अपने को visual receptor, muscle spindle जो की body के different part में लगे हैं फिर वो integration parts सिर्थ वापस से spinal cord so that's why it become long loop reflex so writing reflex according to the position the writing will be take place this was the example which we have seen here on the starting your cat will try to correct its head first head पूरा घूम गया अभी head नीचे के साइड होगा then body will move body will be corrected then limbs will be corrected and then landing will be there तो इसमें कई सारे reflexes देखे थे हमने head on body, body on head और इस तरह से, फिर ये भी देखा था कि head अगर आप एक जगर fix कर दो तो वो body की position समझके वो भी के body के अंदर proper sector है body जहाँ पर ground के उपर touch होगी या हवा में कहीं पर भी किसी भी चीज़ से touch sensation मिलेगा body को तो उसको body की position पता चलेगी proper sector से, तो उस हिसाब से वो correct करेगी अगर head की position, यहाँ तो typical देख रहे हैं, पहले head correct होगा फिर body correct होगी, फिर leg होगा तो these are different these static reflexes, general static reflexes और writing reflexes एक order में work कर रहे हैं, पर इस order को अगर आप disturb करोगे तो भी host attack correction of posture so this is known as body on body reflex pressure on the side of the body, extra receptor matrix, इसमे आप इस तरह से it can be corrected, then optical writing reflex, limb writing reflex stretch of limbs, appropriate posture of the limb can be achieved और यह वाले हैं, जो labyrinthine writing reflex और head writing reflex पहले head, then body writing reflex, और body on head writing reflex, then you have mech on body writing reflex now we are at the last part which is known as stratokinetic reflex reflexes which are working during the excleratory motion, so excleratory motion हमारे दो होते हैं, linear होता है और vertical axis पह सकता है, और angular भी हो सकता है कि आप सुसे, तो अब linear movement कर रहे हैं, तो उसके लिए हमारे vestibules है, vestibular organs है which organs are there, last lecture में में इसक्षा हुआ था यह secular and nutrical are related to linear motion and vertical या फिर angular motion होते हैं, तो हमारी semi-circular canals are there which will assess the condition of the motion so, these reflexes by the angular rotatory and linear exclaratory progressive stimulus of the labyrinthine receptor of vestibular operator these programmed reflexes depend upon the motor cortex and ultimately mediated by vestibular spinal tract so, these are the three reflexes which we have already seen in the table, vestibular placing reaction visual placing reaction and hopping reaction so, stimulus कहां से आएगा lateral exclaration and receptors are electrical and the secure visual वाले में eyes are the receptor, cerebral cortex foot placed on the supporting surface foot placed on the supporting surface in position of support of body hopping reaction lateral displacement wide-standing muscle spindles system involved होंगे yogi stretch reflex generate होंगे तो उसके ताप्टे muscle spindle हाएँगे and cerebral cortex hop maintain the limb in the position support the body so, these are the three stratokinetic reflex so, all are these the mechanism related to maintenance of posture now, you will also add some different parts which are different body जैसे कि अभी आपन पढ़ते पढ़ते देखा हमने vestibule so, vestibule एक पुरा organ है अलग से उसको vestibular apparatus के अंदर हम लोग पढ़ाते हैं तो वो यहाँ पे जब आपको आएगा उसका knowledge you can add it in the posture and control area then cerebellum which we are starting today cerebellum that also you can add in it which is related then vessel के इंगलिया so, vessel के इंगलिया से related जो भी part है उसको आप इसमें एड कर सकते हो we'll continue in the next circle जो भी प्रेएगा starting with so, cerebellum is hemisphere hemisphere का क्या मतलब है yes it has two parts it has two parts but पूरा एक circle यह बनाता है so, hemispherically it has two parts cerebellum two lobs are there and cerebellum को फिर divide किया गया आपने पढ़ा होगा एनाट्मी के अंदर भी already cerebellum हो चुका है आपका अनाट्मी में so, अनाट्मी में आपने पढ़ा होगा कि पुराना cerebellum होता है एक जिसम आर्कियो चेरिबलम बोलने है then एक middle zone वाला है paleo and then there is neocerebellum so, these are the three parts phylogenetically divided dividing the cerebellum but anatomically then different are there and physiologically अगर आप देखो तो floccal nodular lob जो नीचे वाला lob रहता है जो posterior part में रहता है उस lob को छोड़के जो उपर वाला पूरा part है that is considered as anterior lob और anterior part और anatomically anterior lob बहुत छोटी है जो कि आगे एक यह लिंगूला के आसपस रहता है then physiologically changes so we have physiological anatomy हमको समझनी है जरूरी है हमारे लिए योखी जो आपने anatomy पढ़ी है जो anatomical anatomy पढ़ी है जो that is different from the physiological anatomy neural circuits and neural activities connections कहां कहां बनते इनके then function and applied physiology it is called silent area 150 gram so physiological anatomy so externally आप देख रक्ते हैं इसमें कही सारे यह साब आपका देखा है so phylogenetically जो हम लोग पहले बात कर रहे थे which is divided into three lobs one is archaeocerebellum which is consisting of floccalodular lobe and lingual इनको हम बिल्कुल primitive मान थे है जो lowest grade of animals है उनमें आपको यह मिल जाएगा organ so it is from the animal kingdom की अगर आप development की बात करते है अगर आपने वो पढ़ा होगा तो वहाँ पे जो brain development आप पढ़ोगे तो archaeocerebellum is the part which is common to many phylums और many जो पीछे नीचे के जो kingdom है उनमें आपको मिल जाएगा then paleocerebellum which will be developed after the archaeocerebellum और आपको जिसमें developed animals हैं उनके इंदर आपको फिर पेरीबलम के इंदर paleocerebellum भी मिलेगा जिसमें entrial lobe, accept lingula and posterior lobe में pyramid, vulva and para follicular then neocerebellum is a wide part which is in the side में रहता है बिनकुल which is whole posterior lobe, accept pyramid and vulva it is very newly developed area और ये basically mammals में ज्यादा डालोप पाया जाता है इसमें मैं में सबसे जादा है functional division जो हमारे काम का है physiological division या physiological anatomy जो हमें जरुरत है जिसके बारे में जानने की आज which is known as functional division इसमें हम तीन पार्ट में cerebellum को divide करते हैं one is vestibular cerebellum जिसमें हमारा floccolodular lobe आएगा which is receiving signals from the vestibular operator so यहाँ पे signals कहां से आ रहे हैं vestibular apparatus से so that's why it is known as vestibular cerebellum और इसमें part कौन से involved है floccolodular lobe जो कि हमारा arceo cerebellum का part है so balance maintain करने में इसका सबसे बड़ा रोल है इसको हम बोलते हैं vestibular cerebellum part of the cerebellum then second part which is lying in the center is known as spinocerebellum spinocerebellum इसमें आपका vermis वाला part आ जाता है and paravermal जो part है वो इसके अंदर आता है तो अगर आप cerebellum को ऐसे बीच में से देखें तो यहाँ पे vermis रहता है बीच में and इसके पास का जो part है paravermis रहता है so that is the part of spinocerebellum और यहाँ से क्या बनता है paleocerebellum इसमें आ जाता है and postural reflexes and other things में यह काम करता है then corticocerebellum central cerebellum dentate nucleus muscle smooth performance okay sorry जो center part है cortical वाला वो इसमें आएगा corticocerebellum में and this spinocerebellum consists of paleocerebellum जो side का पार्ट होता है जो main lobe वाला पार्ट है that is the spinocerebellum you can see here vestibulocerebellum which is the lowest part जिसमें आपका floconodular lobe आएगा okay then the central part which is consists of spinocerebellum जहाँ से आपके दो descending tracts जाते है one is medial descending tracts and second is lateral descending tract medial descending tract and lateral descending tract दोनों का काम postural reflexes को maintain करना है साथ साथ में जो lateral descending जो system है जो tract है it is related to distal movements distal muscles जो होती है उनके movements के related काम करता है and medial descending system है it is related more to the central or the axial muscle coordination तो spinal cerebellum में बेसिकली आपके दो तरह के descending tracts है descending systems है वो जा रहे है and उनमें जो medial वाला है it is related to central body parts उनके अंदर tone maintain करना उनका postural reflex maintain करना that is the function of medial descending system lateral descending system more related to distal muscles जो की final movements कराते है जैसे के हाथ की muscle है इसके की muscles finger writing के अंदर इसके अंदर जो help करते है that is related to more lateral descending system para vermal जो area है उसके अदर so this is known as vermal area this is known as para vermal area this is known as vestibular cerebrum और उसके अलावा जो पूरा part है to the motor and pre-motor cortical जाता है this part और paleocerebrum part is related to planning planning and execution of movement motor की planning किस तरह से करनी है that is related to this part so functional division अगर आप समझ रहे हो तो आगे फिर समझना बहुत easy हो जाता है TJ को इसके बाद में सिर्फ आपको layer से याद रखनी है बागी सारी चीज़ें यहां से आप functions और बागी सारी चीज़ें आप easily understand कर सकते हो आगे lecture के अंतर अरे यार तुम फिर पीछे बैट के बाते कर रहे हो कर यहा हुँएं widen के लाद हुएं, पीर जगे जागे चीज़ें ए लाद में अलेगा याद डूम पीज़ें ूलेड़ें अर्षकीज़ JENN